Hello everyone, welcome back to our channel. मैं हूं SAURABH DAHIVADKAR, आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। आज, आज BEE का सेशन नंबर 3, आज के दिन का सेशन नंबर 2। मैंने ऑलरेडी मॉर्निंग में एक सेशन अपलोड कर दिया था अपने चैनल के ऊपर, जिन्होंने भी नहीं देखा है तो पहले वो जाके देखना, ये सेशन ख़त्म होने के बाद ऑब्वियसली। एंड जैसे ही वो सेशन देखते हो बड़ी खुशी हो जाएगी आपको, क्योंकि OHM'S LAW जिस तरीके से मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है ना, आप ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे। जानते हो, आप ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे OHM'S LAW। इतने अच्छे से वहाँ पे बिल्कुल डायग्रामेटिकली एंड बिल्कुल आप मतलब बोल सकते हो ना कि प्रैक्टिकली जिसको आप देख सकते हो, ऐसा OHM'S LAW मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है आपको, राइट। तो बिल्कुल ये जैसे जैसे ख़त्म होगा, ये सेशन ख़त्म होने के बाद पहले आप जाके वो सेशन ज़रूर देखना, ताकि यार आपको बिल्कुल पता चल जावे कि यार OHM'S LAW एग्जैक्टली यूज़ कैसे किया जाता है। फटाफट से मुझे बता दीजिए, is my connection is okay and, uh, मेरी आवाज़ क्लियरली आ रही है आपको? क्या मेरी आवाज़ क्लियरली आ रही है? Is my connection is okay? फटाफट से मुझे बता दो। यस, अमेजिंग। तो चलिए जनाब, यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं हम आज का सेशन नंबर 3। बिल्कुल DC CIRCUITS चैप्टर अपन ने शुरू कर दिया है ऑलरेडी, राइट। एंड, uh, आज के सेशन का ये टाइमिंग, मतलब ये जो क्या बोलते हैं ना, टॉपिक जो रहने वाला है वो सीरीज एंड पैरेलल टेक्निक, जिसमें केसीएल हम लोग यूज़ करने वाले हैं, that is Kirchhoff's current law. उसके बारे में थोड़ा एक सम देखेंगे। आज न्यूमेरिकल्स की शुरुआत हो जाएगी बिल्कुल ताकत के साथ भरपूर और जोश के साथ भरपूर, राइट। तो फटाफट से मुझे यहाँ पे रिप्लाई, यस यस रिप्लाई आ चुका है, मेरी आवाज़ क्लियर है, मेरा वॉइस भी क्लियर है, राइट। तो चलिए इस सेशन नंबर 3 की साथ, 3 की शुरुआत कड़ी मेहनत, कड़ा जोश और जुनून के साथ शुरू कर देते हैं। लेकिन सबसे पहले सभी बच्चों को गुजारिश है कि अपने वीडियो को, अपने इस दरबार को लाइक ज़रूर ठोकना है। चारों ओर व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, चारों ओर अपने फ्रेंड्स लोग के साथ इसको शेयर ज़रूर करना है, क्योंकि यार BEE की जो वेट है वो बहुत लोग कर रहे थे काफ़ी दिनों से, तो उसका मैंने सोचा आज संडे का वार है, राइट, वीकेंड का वार है, तो इस वीकेंड के वार पे हम लोग बिल्कुल इसको शुरुआत ही कर देते। दो दो सेशंस रख दिया मैंने सिर्फ आपके लिए, राइट। सब्सक्राइब करना ना भूलिए अपने चैनल को, क्योंकि यार जिस जिस वक्त ये बाबा जी लाइव आएंगे तो जय जयकार तो होनी चाहिए, राइट। जब भी जब ये बाबा जी लाइव आएंगे तो पहला नोटिफिकेशन, पहला इनविटेशन इस बाबा की तरफ से आपको मिल जाएगा, राइट। एंड आप हमें फॉलो भी कर सकते हो इंस्टाग्राम, फेसबुक एंड ट्विटर पे, कर सकते हो, नहीं करना है जनाब, क्योंकि यार अपडेट्स वहाँ पे आते रहते हैं आपको, है ना। व्हाट्सएप के ऊपर आप हमें ज्वाइन हो सकते हो, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है। इन दोनों ग्रुप्स पे हम लोग यूजुअली लिंक डालते हैं, तो अगर आपको कभी लेक्चर मिस भी हो रहा है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, राइट। तो ये उसका बेहतरीन फ़ायदा होगा। कई टेक्स्ट बुक वगैरह हम लोग अपलोड करने वाले प्लानिंग के साथ चल रहे हैं, तो जल्द से जल्द उसको भी अपलोड कर देंगे, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस BEE के सेशन की, जिसमें आज हमें देखना है series and parallel technique, right. मैं यहाँ पे हेडिंग डालना चाहता हूँ series and parallel technique, right. Subject में थियरी होती है क्या? अंकित जी पूछ रहे हैं सर ENGINEERING FIRST YEAR में ग्राफिक सब्जेक्ट में थियरी होती है क्या? नहीं जी, थियरी सिर्फ एक चैप्टर में आपको रहेगी फ्री हैंड ड्राइंग्स में, वहाँ पे थोड़ी बहुत पूछी तो पूछी, अदरवाइज थियरी आपसे नहीं पूछा जाता। It's completely and graphic subject, obviously आपको उसको ड्रॉ करना पड़ता है, राइट। और कुछ पूछ रहे हैं, पंद्रह फरवरी कॉलेज शुरू होंगे कल की NAGPUR UNIVERSITY के। अभी तक कॉलेज शुरू होने का नोटिफिकेशन तो आ चुका है, आप अपने कॉलेज में एक दफ़ा कंफर्म करिए कि वो स्टार्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे, फिफ्टी परसेंट अटेंडेंस के साथ स्टार्ट करेंगे, उनका प्लान आउट कैसा है, ये सब अपने कॉलेज के साथ एक दफ़ा कंफर्म कर लीजिए, राइट। सर MUMBAI UNIVERSITY के कॉलेज का कोई अपडेट है क्या? रागिनी जी पूछ रहे हैं। अपडेट तो फिलहाल यही है कि फिफ्टीन से कॉलेजेस चालू हो जाएँगे, लेकिन सीन ऐसा है कि आप अपने कॉलेज में एक दफ़ा पूछ लेना, क्योंकि फिफ्टी परसेंट अटेंडेंस के साथ वो शुरू कर रहे हैं, तो किस तरीके से वो बैचेस बनाते हैं ये भी थोड़ी देखने लायक यहाँ पे चीज़ रहेगी, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं सीरीज एंड पैरेलल टेक्निक। अच्छी बात है, बिल्कुल अपने फ्रेंड्स लोग के साथ अभी भी शेयर नहीं किया है इस सेशन को तो जल्द से जल्द शेयर करिए जनाब, क्योंकि यार अभी भी लोग इसको मिस करेंगे ना, बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा, राइट। तो series and parallel technique and parallel technique, right, series and parallel technique. देखिए यार, मैथ्स के लिए I use a black board and BEE के लिए I use a blue board, right. तो आपको स्क्रीनशॉट निकालोगे तो भी आपको बड़े आसानी से आसानी से इसको क्या कर सकते हो आप, आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो यही इसके पीछे का मकसद है, बाकी कुछ नहीं, डिज़ाइन विज़ाइन तो ऐसा कुछ मकसद है नहीं। ओके जी, तो चलिए सीरीज एंड पैरेलल टेक्निक यहाँ पे हम लोग शुरू कर रहे हैं। सीरीज टेक्निक मतलब क्या होती है, मैं फटाफट से एक दफ़ा आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। आपने ट्वेल्थ में उसको पढ़ा है, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है कि एक दफ़ा मैं आपको उसको रिवाइज करवा दूँ, राइट। तो ये रहेगी सीरीज़, मतलब रजिस्टर की बात कर रहे हैं हम लोग। When resistors are connected in series, series, right, तो एक के बाद एक, एक के बाद एक उसको कनेक्ट किया जाता है। उनको नाम देके रखता हूँ आर वन, यहाँ पे are to, यहाँ पे आर थ्री, राइट। एक ही करंट इसमें से फ्लो होगा आई, तो सारे के सारे जितने भी रेजिस्टर्स रहेंगे सीरीज में उनमें एक ही करंट फ्लो होने वाला है, सिंगल करंट will flow, जो इनपुट में रहेगा वही आपको आउटपुट में मिलने वाला है। Second thing that I want to tell you, current एक ही रहेगा लेकिन वोल्टेज सबका अलग-अलग रहने वाला है। तो यहाँ पे वोल्टेज का जिक्र मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ सभी बच्चों के लिए। वोल्टेज क्या-क्या रहने वाली है यहाँ पे, यहाँ पे बिल्कुल if resistors are in are in series then the voltage behind them are different, तो V1 V2 V3 ऐसा डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज आपको मिलने वाला है यहाँ पे, राइट है जी। तो वोल्टेज क्या रहेगा यहाँ पे, डिफरेंट डिफरेंट रहेगा, राइट। अगेन आगे बढ़ता हूँ तो सीरीज जो रजिस्टर्स रहते हैं उनको हम लोग यूजुअली कहते हैं आर एस। तो ओवरऑल है ना, ओवरऑल रजिस्टर की वैल्यू अगर मुझे फाइंड आउट करनी है तो R S is equal to R one plus R two plus R three मैं करवा दूंगा यहाँ पे, ठीक है। ओवरऑल वोल्टेज मुझे फाइंड आउट करना है तो obviously V one plus V two plus V three करवा दूंगा। आई जो रहेगा वो सबके लिए क्या रहेगा, सेम रहने वाला है क्योंकि they are connected in series. Okay, तो ये फर्स्ट टेक्निक था सीरीज टेक्निक। इसके ऊपर हम लोग न्यूमेरिकल्स लेने वाले हैं अभी के सेशन में ही, तो बिल्कुल आपको छोड़ के कहीं जाना नहीं है, right. Next one, when they are connected in parallel, right, when they are connected in parallel, so I'll get this as, uh, this is what the resistor number 1, this is what the resistor number 2 बच्चों, right, and this is what your resistor number 3, right. चलिए, तो ये तीन resistors I am connected, I have connected them in the parallel combination, तो यहाँ पे इनको मैंने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है, right. So this is what your R1, this is what your R2, this is what your R3, right. But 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 current behind them will be a different because current यहाँ पे क्या होता है, स्प्लिट होता है। बड़े ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। ये वोल्टेज रहेगा that is V, यहाँ से करंट जाएगा, यहाँ से करंट घुस जाएगा अंदर, तो यहाँ पे तीन डिफरेंट ब्रांचेस में तीन डिफरेंट करंट देखने मिलेंगे, I one, I two and I three. Are you getting my point? This is the most important part of the parallel technique बच्चों। एक सिंपल चीज हमेशा याद रखिए, जहां पे करंट स्प्लिट होता है, आई रिपीट, जहां पे करंट स्प्लिट होता है वहां पे पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है, जहां पे वोल्टेजेस डिफरेंट डिफरेंट दिखाई देते हैं वहां पे सीरीज कॉम्बिनेशन होता है। Are you getting my point? तो जाहिर सी बात हो गई यहाँ पे, तो अगर मुझे पैरेलल कॉम्बिनेशन को दिखाना है तो वन अपॉन आर पी करवा देता हूं मैं, राइट। तो that is equal to one upon R one plus one upon R two, अच्छा अच्छा अच्छा, ये वन अपॉन रहेगी जी, तो one upon R two plus one upon R three. So this is what the parallel combination बच्चों, this is what the parallel combination. एक सिंपल सी बात यहाँ पे याद रखनी है आपको, पैरेलल कॉम्बिनेशन अगर आपको फाइंड आउट करना है तो R P is equal to R one R two है ना, पहले आर वन आर टू को सॉल्व कर लो upon R one plus R three, मतलब ऊपर मल्टीप्लीकेशन नीचे एडिशन, और plus one upon R three. तो जो वैल्यू आएगा उसको ये आर थ्री के साथ करवा दो। इसको थोड़ा ढंग से लिखते हैं हम लोग, है ना, मैंने पूरा नहीं लिखा, इसको पूरा मैं एक ही साथ लिख देता हूँ। तो R one R two R three मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, प्लस यहाँ पे आर थ्री करवा सकता हूँ। तो ऊपर क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है, नीचे क्या करना है, एडिशन करना है। This is the very simplest way to study and parallel combination and series combination. इसके न्यूमेरिकल्स जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Numericals question number 1 specially for Mumbai University, NAGPUR UNIVERSITY, question number 1 में हमेशा इसके ऊपर न्यूमेरिकल आता ही आता है, तो ये आपको करना बहुत ज़रूरी है। अभी आप कहोगे सर सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन तो हम लोग ने बचपन में किया है, तो ENGINEERING में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछना तो कुछ अजीब लग रहा है। जनाब क्वेश्चंस अलग-अलग वे में पूछे जाते हैं, तो जो अभी क्वेश्चंस मैं बताने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से करना है। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा सेशन नंबर 3 में। चलिए चलिए फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन ध्यान से लिखेंगे, सर्किट डायग्राम भी ड्रॉ करेंगे। Three resistances, three resistances, three resistances of ohmic values, of ohmic values, of ohmic values, yes बच्चों, ऑफ ओमिक वैल्यूज, ओमिक वैल्यूज मतलब रेजिस्टर के value, 4 ohm, 12 ohm and 6 ohm and 6 ohm are, are connected in parallel, are connected, are connected in parallel, yes बच्चों, यस बच्चों, बड़े ध्यान देना, are connected in parallel, okay, if, if the total, if the total, if the total current is, total current is, काफी important, current is, is 12 ampere, 12 ampere, how is this current, how, देखो क्वेश्चन कैसा है, how is this current, this current divided, divided, divided among the various resistor, among the various resistors, various resistors. Okay, question बड़े ध्यान से करना है। ये जो भी क्वेश्चंस ले रहा हूँ, ENGINEERING की खासियत क्या होती है पता है, जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन होते हैं, जो प्रीवियस ईयर्स यूनिवर्सिटी के पेपर में आ गए हैं ना, वही क्वेश्चन बार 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 पूछे जाते हैं। ओके, तो जो भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्लस पीवाईक्यू, ऐसा एक कॉम्बिनेशन रहेगा अपने लेक्चर्स का। इसी अंदाज में BEE के लेक्चर्स हम लोग आगे बढ़ाते हैं, राइट। तो चलिए चलिए पहले डायग्राम की बहुत ज़रूरत रहेगी मुझे यहाँ पे, क्या कहते हो? बिल्कुल डायग्राम की ज़रूरत रहेगी, विदाउट डायग्राम आप इसको सॉल्व ही नहीं कर पाओगे जनाब, राइट। तो तीन रेजिस्टर से कनेक्ट कर दिया है मैंने, किसमें, पैरेलल में, राइट। तो, तो पैरेलल में मैंने तीन रेजिस्टर से क्या कर दिया है, कनेक्ट कर दिया है। तो तीन रेजिस्टर्स को यहाँ पे दिखाना मेरा फ़र्ज बनता है।
दिखा दिया बाबा जी, हाँ जी दिखा दिया। सर्किट डायग्राम एग्जाम में निकालना है क्या? ज़रूर निकालना है। BEE में कभी भी याद रखिए, अगर आपने पेपर में सर्किट डायग्राम नहीं निकाला तो समझ गया मार्क्स आपका कट गया। क्या बोल रहा हूँ मैं, मार्क्स आपका कट गया, इतना समझ जाने का हमेशा, राइट। आगे बढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ। तो थ्री रेजिस्टर्स क्या क्या है, फोर ओम है ना, ट्वेल्व ओम और सिक्स ओम, राइट है जी। इसके साथ साथ एक करंट वो लोग अंदर भेज रहे हैं, करंट की वैल्यू उन्होंने दे दी है, कितनी दे दी है, ट्वेल्व एम्पियर, ट्वेल्व एम्पियर। बड़े ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है, उसके बिना आपको कुछ भी नहीं आने वाला है जनाब, राइट। अभी देखिए ये है मेरा पूरा सर्किट है ना, सर्किट। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। Three resistors of ohmic values four ohm, twelve ohm, six ohm are connected in parallel, connect कर दिया। If the total current is twelve ohm which is passing through it, how is this current divided amongst the various resistors? ये करंट वेरियस रेजिस्टर्स में डिवाइड कैसे हो रहा है, मतलब find the current through each resistor. Question को देखिए, find the current through each resistor, हर एक रेजिस्टर के पीछे कितना करंट दौड़ रहा है ये मुझे फाइंड आउट करना है, राइट। कैसे करेंगे बच्चों, कैसे करेंगे, बड़े ध्यान से सुनिए कैसे करेंगे। पहले तो मैं इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टर फाइंड आउट करना चाहता हूं। Therefore equivalent resistor, equivalent resistance resistor is, yes बच्चों, इक्विवेलेंट रेजिस्टर क्या रहेगा, one upon R equivalent, one upon R equivalent which is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. देखो इन सारी चीज़ों के लिए कैलकुलेटर लेके बैठना बहुत ज़रूरी है। विदाउट कैलसी आप इसको अगर फाइंड आउट करोगे तो काफ़ी मुश्किल में पड़ जाओगे। एक तो आंसर रॉन्ग होने का ज़्यादा चांसेस, एंड दूसरी चांस यहाँ पे ये हो सकती है कि यार टाइम बहुत जाएगा, टाइम बहुत जाएगा, सही भी आएगा लेकिन टाइम बहुत जाएगा और उतना टाइम हम लोग के पास एग्जाम में नहीं रहता, राइट। तो चेक करिए, चेक करिए यहाँ पे क्या होगा, वन अपॉन आर वन कितना है four plus one upon R two कितना है ट्वेल्व है, प्लस वन अपॉन सिक्स हो गई, वन अपॉन यहाँ पे क्या हो गई सिक्स हो गई। यस बच्चों आगे करेंगे, आगे करेंगे, बताइए दो हमें आगे क्या करना है फटाफट से। इसको मुझे एलसीएम लेना पड़ेगा, ठीक है जी, एलसीएम लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे थ्री ट्वेल्व एलसीएम हो गया, plus one plus two whole divided by twelve करवा दिया, तो ये हो गई सिक्स बाई ट्वेल्व। चेक करियो, ये हो गया सिक्स बाई ट्वेल्व। हाँ जी, तो यार ये आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट क्या हो गया ट्वेल्व बाई सिक्स हो गया, twelve by six which is nothing but two ohm, which is nothing but two ohm. तो आर इक्विवेलेंट कितना आया मेरा, R equivalent is equal to two ohm. देखो कितने एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपसे करवा रहा हूँ ताकि आपको दूसरा किधर देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ना टेक्स्ट बुक ना कॉलेज ना क्लास, यार सब यह बाबा जी की दरबार में आपको देखने मिलेगा। Are you waiting my point? Full screen view रखिए अपने मोबाइल का ताकि आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिले ये सारे सम्स का। Are you waiting my point? ये सारे सम्स का आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिल जावे ताकि आपको यार ये हर एक कैलकुलेशन समझ में आना ज़रूरी है।
समझ रहे हो? ज़रूरी है ये कैलकुलेशन समझ में आना, राइट जी। चेक कर रहा हूँ मैं, चेक कर रहा हूँ, is my voice is clear और नॉट? यस परफेक्ट है यार, परफेक्ट है। चलिए चलिए परफेक्ट है। ओके, तो ये है मेरा आर इक्विवेलेंट, ये है मेरा आर इक्विवेलेंट। आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? 2 आ गई। कितनी आ गई? 2 आ गई। अब मुझे ढूंढना है वोल्टेज। जब तक मुझे वोल्टेज नहीं मिलता, देखो V is equal to I R, Ohm's law सबको पता है, V is equal to I R. तो यार जब तक ये बाप खुश नहीं होता तब तक दुनिया खुश नहीं होगी। ओम अपना बाप है, राइट? बाप खुश नहीं होता तब तक अपने ज़्यादा खुशी नहीं मिलेगी। देखिए अपने पापा जब खुश होते तो उस, उससे बड़ी खुशी अपने लिए कुछ नहीं होती। सेम चीज़ यहाँ पे, जब तक ये ओम को खुश नहीं करते तब तक सोल्यूशन नहीं मिलता। तो ओम को खुश करना मतलब क्या? वी, आई और आर सबका वैल्यू ढूंढना। आई की वैल्यू मेरे पास है, आर इक्विवेलेंट मुझे मिल गया, अभी वी की वैल्यू ढूंढिए। तो ओवरऑल सर्किट के पीछे कितना वोल्टेज रहेगा, करंट मेरे पास पता है, मेरे पास रेजिस्टेंस का वैल्यू पता है, तो वोल्टेज ढूँढने में क्या दिक्कत है जनाब आपको? चलिए ढूंढते हैं वोल्टेज। देयरफॉर यहाँ पे लिखना चाहता हूँ potential difference that is PD across, across the parallel circuit, across the parallel circuit, parallel circuit क्या रहेगा? पैरेलल सर्किट, यस बच्चों, PD across the parallel circuit क्या रहेगा? V is equal to I R. तो बच्चों V is equal to I R, I की वैल्यू कितनी है? 12 है, आर इक्विवेलेंट आया है 2, तो V की वैल्यू हो गई 24 वोल्ट। देयरफॉर यहाँ पे V मैंने लिख दिया 24 volt. Any doubt, any confusion बच्चों? V मुझे मिल चुका है। क्या मिला? V मुझे मिल चुका है। अब current across each resistor, right? Therefore देखिए current through, current through, through 4 ohm resistor, 4 ohm, current through 4 ohm क्या रहेगा? 4 ओम मतलब रेजिस्टर की वैल्यू 4 हो गई, राइट? आई ढूंढना है, आई ढूंढना है, therefore V is equal to I R, तो आई ढूंढना है तो I is equal to V by R, right? तो V की वैल्यू कितनी है बच्चों? V की वैल्यू कितनी है? देयरफॉर लिखते समय देखिए I एट 4 ओम, ऐसे लिखने का, I एट 4 ओम क्या रहेगा? देखिए V की वैल्यू 24 है, R की वैल्यू 4 है, तो यार I की वैल्यू एट 4 ओम हो गई सिक्स, सिक्स एम्पियर्स। कितनी हो गई? 6 एम्पियर्स। यही तो चाहिए था जनाब हमें। Are you getting my point? देखो ये फर्स्ट टाइम क्या इसके लिए सब कुछ लिखा मैंने, सेकंड टाइम करूंगा तो इतना सब नहीं लिखूंगा, right? Also current through, come on, current through, देखो हर एक स्टेप लिख रहा हूं मैं सिर्फ आपके लिए। करंट थ्रू 12 ओम, 12 ohm क्या रहेगा? I at, at 12 ohm बच्चों, I at 12 ohm कितना होगा? 24 बाई 12, तो ये कितना हो गया? 2 एम्पियर्स। तो आई की वैल्यू कितनी हो गई? आई यहाँ पे 12 ओम की वैल्यू कितनी हो गई? 2 amperes. Any doubt, any confusion बच्चों? राइट, फटाफट से बिल्कुल सही पकड़े हो, right. Next one, next one, current through, final current through, yes बच्चों, next one 6, current through 6 ohm, 6 ohm क्या होगा? आई एट 6 ओम कितना होगा? 24 by 6 which is equal to 4 amperes. तो यहाँ पे मैं लिखूंगा आई 6 ओम कितना हो गया? 4 एम्पियर्स। दैट्स ऑल। तीनों के तीनों ब्रांचेस के अक्रॉस का मुझे करंट मिल चुका है जो मुझे उन्होंने पूछा था। बिल्कुल सही जवाब। यहाँ पे कुछ भी डाउट रहेगा तो मुझे फटाफट से बता दीजिए। मैं थोड़ा यहाँ पे साइड में हटना चाहता हूँ, फटाफट से आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा सोल्यूशन, राइट जी। सिर्फ मेरे पीछे वो 2 एम्पियर का वैल्यू छुप गया है, बाकी मेरे ख्याल से एवरीथिंग इज फाइन, राइट। चलिए चलिए इसके जैसा एक और सवाल मैं लेना चाहता हूँ सिर्फ आपके लिए, ताकि इसकी थोड़ी ज़्यादा प्रैक्टिस आपके साइड से हो जानी चाहिए, ठीक है जी, है ना, होनी भी तो चाहिए, प्रैक्टिस नहीं होगी तो थोड़ी ना कैसे सॉल्व करोगे जनाब, प्रैक्टिस तो होना बनता है, राइट जी, प्रैक्टिस तो होना बनता है। चलिए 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 फटाफट से, फटाफट से एक सवाल मैं देता हूँ आपके लिए, चाहिए तो डीआईवाई के लिए एक सवाल देता हूँ मैं आपको, ठीक है जी। तो आप इसको बिल्कुल ट्राई करिए और मुझे व्हाट्सएप पे भेज देना, है ना। व्हाट्सअप लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, आप पर्सनली भी मुझे मैसेज कर सकते हो वहाँ पे, ताकि हम लोग आपका क्यूरी, आपके जो डाउट्स है फटाफट सॉल्व कर पाए, right. Determine the currents through, यहाँ पे लिखते हैं determine, determine the currents through, the currents through, yes बच्चों, the currents through, the currents through and the voltage across three resistance, and the voltage across three resistance, resistances, okay, three resistances, yes बच्चों, three resistances of ohmic values, of ohmic values, of ohmic values, yes बच्चों, of ohmic values 5 ohm, 10 ohm and 20 ohm, 5 ohm, 10 ohm and 20 ohm and 20 ohm, yes बच्चों, 20 ohm, all are connected in parallel, all are connected in parallel, in parallel, all are connected in parallel and across a 100 volt supply, and across 100 volt supply, 100 volt supply, yes 100 volt supply यहाँ पे दिया है, या फिर सोर्स, आप कुछ भी बोल सकते हो। सप्लाई मतलब अपनी बैटरी यार, okay supply. Also find the current and the power drawn, ये बहुत important. Also find, also find current, current and power drawn, and power drawn, yes question देखो कितना बड़ा और important, and power drawn from the source, from the source. Power के रिलेटेड आपको फॉर्मूलाज पढ़ना है तो सेशन नंबर 2 में मैंने आज सुबह ही अपलोड किया है, तो जाके ज़रूर वो सेशन नंबर 2 देखना। ये सेशन एंड होने के बाद आपको फ़ायदा ज़रूर होगा उसका, राइट है जी। चलिए चलिए चलिए, सारी फ़ायदेमंद चीज़ें ही यार अपने चैनल के ऊपर मैं लेके आ रहा हूँ सिर्फ आपके लिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो फोड़ेगा इंडिया, राइट। चलिए, तो ये तीन जो रजिस्टर्स है they are connected in the parallel, तो इन द पैरेलल कॉम्बिनेशन, तो इनको मैंने पैरेलल कॉम्बिनेशन में कन्वर्ट कर दिया, राइट है जी, कन्वर्ट कर दिया इसको पैरेलल कॉम्बिनेशन में, राइट। तो ये हो गई 5 ओम, ये हो गई 10 ओम और ये हो गई 20 ओम, ठीक है जी। और कुछ दिया है उन्होंने, और कुछ दिया है बच्चों? नहीं, 100 वोल्ट का सप्लाई दे दिया है, तो यहाँ पे मैं 100 वोल्ट की एक बैटरी लगा देता हूँ। थोड़ा मेरे पीछे छिप जाएगा, लेकिन यार ये बिल्कुल सिंपल सा डायग्राम आपके लिए मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, बाकी कुछ भी नहीं है इस डायग्राम में, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे 100 वोल्ट सप्लाई होना चाहिए, ठीक है जी। एंड यहाँ पे करंट आई दौड़ रहा है, ऑब्वियसली हर ब्रांच के अक्रॉस का करंट पूछा गया है, तो हर ब्रांच के अक्रॉस का करंट कैसे ढूंढना है मैंने ऑलरेडी प्रीवियस सम में आपको अभी अभी बता दिया है, राइट, अभी अभी बता दिया है। तो ज़रूर वो टेक्निक से आपको सॉल्व करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। Are you getting my point? वही टेक्निक से आपको सॉल्व करना है सब कुछ, राइट। फटाफट से, फटाफट से मुझे बता दो current through each branch, current through each branch कैसे निकालते हैं। देखो करंट थ्रू, यस बच्चों, current through, current through 5 ohm resistor, 5 ohm कैसे निकलेगा, कैसे निकलेगा? I is equal to V by R होता है, I is equal to V by R होता है, है ना, V is equal to I R. यार बाप ने बोला था, बाप मतलब Ohm's law, बाप ने बोला था हमें, राइट है जी। तो चलिए चलिए चलिए, तो यहाँ पे क्या मिलेगा, therefore I is equal to V कितना है, 100 है, है ना, आर कितना है, 5 है, तो आई की वैल्यू कितनी आई बच्चों, 20 एम्पियर्स आई। देखो आई की वैल्यू थोड़ी बढ़ गई, 20 एम्पियर्स यहाँ पे आ चुकी है आई की value. Similarly, similarly you can do it for current through, current through which 10 ohm, current through 10 ohm resistor, right है जी। तो यहाँ पे I is equal to सर थर्ड ईयर के सब्जेक्ट्स भी लो ना इफ़ पॉसिबल। सर ENGINEERING की स्टडी और गेट की स्टडी सेम है क्या? जनाब ओमकार ने ये पूछा है ENGINEERING की स्टडी एंड गेट की स्टडी सेम है क्या? इसका जवाब जनाब, ENGINEERING की जो स्टडी होती है वो बेसिक से लेकर हीरो बनाती है आपको, ज़ीरो से हीरो बनाती है। एंड गेट की जो स्टडी होती है ना वो हीरो से सुपरस्टार बनाती है। Are you getting my point? Hero से सुपरस्टार बनाती है। तो पहले आपको ENGINEERING के सब्जेक्ट्स बहुत क्लियर रखने पड़ेंगे, कॉन्सेप्ट्स क्लियर रखने पड़ेंगे, फिर आप सुपरस्टार बन पाओगे, तभी आप गेट क्रैक कर पाओगे। Okay, if you are in third year, if you are in last year, तो आप काफ़ी वाकिफ रहोगे इस सब्जेक्ट्स के साथ, तो आपको गेट का प्रिपरेशन करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जो FIRST ईयर वाले बंदे हैं उनको तकलीफ होगी ज़रूर, क्योंकि उन्होंने अभी-अभी अपना ENGINEERING करियर स्टार्ट किया है, उनको टाइम जाएगा थोड़ा, right. And, uh, sir third year के सब्जेक्ट्स भी लो ना। uh, जनाब, uh, यार E R O R R ऐसा कुछ उनका नाम है, तो मैं उनको कहना चाहता हूँ आपकी ब्रांच बता दो, जल्द से जल्द आपके लिए अपने सब्जेक्ट शुरू कर देंगे अपने चैनल के ऊपर। सिर्फ आपकी ब्रांच लिख देना, मैकेनिकल है, सिविल है, ऑटोमोबाइल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, जो भी आपकी ब्रांच रहेगी, सी एस आई टी जो भी रहेगी, ब्रांच लिख दो। आपके लिए ज़रूर हमारे प्रोफेसर्स, हमारी टीम पूरी काम कर रही है, जल्द से जल्द उसके भी लेक्चर्स शुरू हो जाएँगे, राइट है जी। चलिए, तो V is V is equal to I R, तो I is equal to V by R, V तो अपना वही रहने वाला है 100, I मैं 10 ले रहा हूँ, तो ऑब्वियसली मेरा I अक्रॉस 10 क्या रहने वाला है, देयरफॉर I की वैल्यू हो गई 10 एम्पियर्स, राइट। सिमिलरली मेरा फाइनल, सिमिलरली मेरा थर्ड, थर्ड जो रजिस्टर है आप यहाँ पे चेक कर सकते हो 20 है, तो यहाँ पे लिखना चाहता हूँ current through 20 ohm resistor, okay ji, current through, current through through 20 ohm, current through 20 ohm, तो वोल्टेज कितना है, I is equal to V by R, तो वोल्टेज कितना है 100 है, R कितना है 20 है, तो I की वैल्यू कितनी आ गई 5 एम्पियर आ चुकी है जनाब। तो करंट थ्रू ईच ब्रांच मुझे पता चल चुका है यार, अभी तो ये कंसेप्ट आपकी पूरी क्लियर हो जानी चाहिए, राइट, अभी तो ये कंसेप्ट आपकी क्लियर, पूरी क्लियर हो जानी चाहिए। Also, also total current, also total current, total current, yes बच्चों, total current across, across the circuit, yes बच्चों, across the circuit, come on come on come on, फटाफट से जो नए बच्चे हैं ना फटाफट से ई एक्स टी सी कह रहे हैं ये, तो ई एक्स टी सी वालों के लिए ज़रूर, I am also from electronics and telecommunication branch, इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक्स के सब्जेक्ट्स काफ़ी अच्छे से ले पाते हैं हम, तो ज़रूर आपके लिए सब्जेक्ट शुरू करेंगे। अ, आपका नाम ई आर ओ आर जो भी है, ठीक है, तो आपके लिए ज़रूर सब्जेक्ट शुरू कर देंगे, टेंशन मत लीजिए। ओके, तो total current across the circuit क्या रहेगी जनाब? Total current across the circuit, तो I is equal to I one plus I two plus I three, ये पूरा कॉन्सेप्ट रहेगा। तो क्या क्या आया था मुझे, ट्वेंटी है ना, twenty plus ten plus five, ये था मेरा आंसर। तो ये आ गया thirty five ampere. I is equal to thirty five ampere, जिसको आप आई टोटल कह सकते हो, that is total current, right. अभी मुझे क्या ढूंढना है बच्चों, अभी मुझे ढूंढना है यहाँ पे पावर। मैंने सुबह सुबह ही जो सेशन अपलोड किया था, राइट, उसमें मैंने पावर का ज़रूर फॉर्मूला आपको एक्सप्लेन कर दिया था, एक सर्कल वहाँ पे एक्सप्लेन किया था। जिन्होंने नहीं देखा है पहले जाके वो सेशन ज़रूर देखना, क्योंकि वहाँ पे आपको वो पावर के सारे फॉर्मूलेस क्लियर होते हुए दिखेंगे, राइट। तो मैंने पावर ड्रॉन का फॉर्मूला यहाँ पे लिखा था, power drawn, power drawn is equal to, yes बच्चों, power drawn is equal to P, है ना, पी होता है power, right. P is equal to V into I आप कर सकते हो, V into I आप कर सकते हो। So what is your V, hundred है, and what is your I, thirty five है। तो टोटल पावर हो गई three five double zero watt, power हो गई three five double zero watt. Any doubt, any confusion बच्चों? यस, तो ये हो गए करंट थ्रू ईच ब्रांच वाले सम्स, पावर ड्रॉन कैसे निकालते हैं उसके सम्स, राइट। अब मैं जा रहा हूँ केसीएल की ओर, जो आज का अपना सेकंड टॉपिक है। केसीएल का मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ, बाकी सम्स जो है वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में देखने वाले हैं, क्योंकि आज वीकेंड का वार है, मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं खाने वाला हूँ। It's a family time, right. हम भी तो एक फैमिली है जनाब, हम भी अपना भी पूरा एक चैनल ही एक फैमिली है, हम लोग फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं, इसके लिए मैंने आज आपको मिलने का समझा, राइट। तो चलिए केसीएल, केसीएल का थोड़ा कॉन्सेप्ट बता देंगे and then we will stop, right. बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्या है KCL, that is Kirchhoff's current law. मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ current law, okay, current law. What is current law? Current law क्या बोलता है, बड़े ध्यान से सुनना। करंट लॉ क्या बोलता है, that is summation of algebraic sum of all the currents is equal to zero. Algebraic sum of all the currents is equal to zero, मतलब वो करंट्स इनकमिंग होने दो या आउट, आउटगोइंग होने दो। अभी what is incoming and outgoing? For example if I take one node over here, this is called as node. Node मतलब क्या होता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट, राइट, एक पर्टिकुलर पॉइंट। ये पॉइंट से मैंने ऐसे चार पांच करंट ऐसे दिखा दिए जनाब, है ना, आप कैसे भी दिखा सकते हो, कोई इशू नहीं है। ये ऐसे चार पांच करंट आपने दिखा दिए। ये करंट है दैट इज आई वन, ठीक है, this is what I two जो बाहर जा रहा है, आई थ्री भी बाहर जा रहा है, I four is coming inside, I five is coming inside and I six is also coming inside, right. So this is what overall diagram, okay. तो ये ओ जो है इसको हम लोग कहेंगे नोड, ओके, क्या कहेंगे, नोड, एन ओ डी ई। ये नोड का एक एनालिसिस होता है जिसको हम लोग कहते हैं NODAL ANALYSIS. इसको भी हमें पढ़ना है, पूरे चैप्टर के दौरान हमें पढ़ना है बच्चों, राइट। तो कैसे करेंगे, बड़े ध्यान से सुनना।
Summation of I is equal to zero है, तो इसके साइन कन्वेंशंस ऑलरेडी आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ लिए हैं, पढ़ लिए हैं। क्या, क्या साइन कन्वेंशन है, इसका एक कहानी है, वो मैं ज़रूर नेक्स्ट सेशन में बताने वाला हूँ, लेकिन अभी कहानी, कहानी नहीं बताऊंगा, अभी साइन कन्वेंशंस बताता हूँ। साइन कन्वेंशंस क्या है बच्चों कि यार जो नोड की तरफ आ रहा है, incoming currents, right, incoming currents, incoming currents always taken as a positive and outgoing, outgoing current always taken as a negative, always taken as a negative. Are you getting my point? तो ये है बिल्कुल मज़ेदार चीज़ यहाँ पे, ये है बिल्कुल मज़ेदार चीज़। तो यार ये सारे जो भी करंट्स है इनको पॉजिटिव नेगेटिव फॉर्मेट में लिख देते हैं यहाँ पे। चलो, तो I one क्या आ रहा है, अंदर आ रहा है, तो I one मैंने यहाँ पे करवा दिया, राइट। आई टू क्या है, बाहर जा रहा है, मतलब वो माइनस रहेगा। I three बाहर जा रहा है, मतलब वो माइनस। बाकी तीनों के तीनों अंदर आ रहे हैं, तो मैंने इनों तीनों को क्या लिख दिया, प्लस लिख दिया, right, which is equal to zero. So this is overall your Kirchhoff's current law बच्चों, this is overall your Kirchhoff's current law which is the most important. And उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कुछ है अपने पास, उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है तो that is a KVL, Kirchhoff's voltage law बच्चों, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में ज़रूर देखने वाले हैं। तो अपने चैनल के साथ आपको क्या रहना है, बने रहना है, ज़रूर अपने इस वीडियोस को लाइक करते रहना है, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए और मेरे सारे जो टीम मेंबर्स हैं उनके लिए बड़ा मोटिवेशन रहता है। एंड इसी मोटिवेशन के साथ, इसी एनर्जी के साथ हम लोग आपके सामने पेश होते हैं, राइट। तो ज़रूर लाइक, मैं आपसे कुछ भी नहीं मांग रहा हूँ यार, एक रुपया नहीं मांग रहा हूँ आपसे, तो यार लाइक करना बिल्कुल यहाँ पे बनता है। एंड अपने फ्रेंड्स लोग के साथ इसको ज़रूर शेयर करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है और बेल आइकन जो है उसको ऑल नोटिफिकेशंस पे रखना है, ताकि जब जब भी बाबा ऑनलाइन आ जावे, जब जब ये बाबा का दरबार बुला, बुला, बुलाया जाए एंड जब जब वीडियो अपलोड होता है तो पहला इनविटेशन आपको मिलेगा वो वीडियो देखने का, राइट जी। तो फटाफट से, फटाफट से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं कल के सेशन में उतनी ही ताकत, उतना ही जोश और जुनून के साथ सेम टाइमिंग पे। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you very much guys.